विराट कोहली को दिया गया आराम रोहिच शर्मा होंगे अब नए कप्तान नमस्कार स्वागत है आपका बात खेल की में और आप देख रहे हैं News 28 मैं हूँ आपके साथ हलका बात खेल की जहां हम बात करेंगे खेल जगत से जोड़ी तमाम छोटी बली खबरों के बारे में और आज की विडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से विराट कोहली को अब कप्तानी के तौर पे अराम दे दिया गया है इसके साथ ही साथ रोहिट शर्मा को T20 फॉर्मैट का नया कप्तान बनाया गया है जी हाँ आपने सही सुना अब T20 फॉर्मैट में रोहिट शर्मा कप्तान होंगे इसके साथ ही साथ केल राहुल को नया उप कप्तान घोशित किया गया है लेकिन ऐसा क्या हुआ कि विराट कोहली को T20 फॉर्माट से कप्तानी छोड़नी पड़ी चलिए आपको हम बताते हैं दरसल IPL 2021 के दौरान विराट कोहली ने ये एलान किया था कि अब वो IPL में और T20 फॉर्माट में कप्तानी नहीं करेंगे इसके बाद T20 वर्ल कप के खतम होते ही विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ दी है और अब कप्तान की कामान रोहिट शर्मा के हाथ में है लेकिन साथी साथ ऐसा भी सुनने में आया है कि BCCI ऐसा फैसला ले रही है कि अब ODI में भी विराट कोहली कप्तान नहीं रहेंगे आखिर कितना सच है इस बात में जानने के लिए देखते रहे है निउस 28 नमस्कार